आज मैं बना रही हूँ एकदम खस्ता, क्रिस्पी, मुंह में जाते ही घुल जाने वाले ये namkeen mathri. जी हाँ, देखने में ये जितने अच्छे लग रहे हैं ना, खाने में भी सच मानिए बेहद लाजवाब लगते हैं। इस mathri को बनाकर आप महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं और जब मन करे आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। वैसे भी त्यौहार है तो आप ये recipe बनाकर आप मेहमानों को सर्व कर सकते हैं। तो आइए बनाते हैं इसे। इस namkeen mathri को बनाने के लिए ना मैं इस्तेमाल कर रही हूँ दो कप मैदा। दो कप मैदे के साथ दो बड़े चम्मच इसमें सूजी डाल दें और जो मेजरिंग कप है ना वो 250 एम एल का है, तो दो कप मैदे के साथ दो कप, दो चम्मच सूजी डाल दें। मसाले में थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर और इसी के साथ थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल दें। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा काला नमक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मिक्स कर लें इसे। अब एक पैन गरम करें और उसमें डाल दें वन फोर्थ कप से थोड़ा सा ज़्यादा Refined ऑयल। अच्छे से इसे गरम कर लें। अब इसमें थोड़ा सा जीरा डाल दें, थोड़ा सा अजवाइन, मंगरेला डाल दें और थोड़ा सा शाह जीरा डाल दें। देखिए जीरा या शाह जीरा दोनों में से एक ही इस्तेमाल कर सकते हैं, दोनों है तो थोड़ा थोड़ा दोनों ही डाल दें आप। बस अच्छे से इसे गरम कर लें, पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस अच्छे से इसे गरम कर लें। बस अब गैस का फ्लेम बंद कर दें और इस तेल को इस मिक्सचर में हम डाल देंगे। डालने के बाद इसे हमने चम्मच से ही मिक्स करना है। बहुत गर्म है इसलिए अभी आप हाथ ना लगाएं, बहुत ही ध्यान से करें। देखिए ये जो मेरा अंगूठे के ऊपर हाथ जला हुआ है ना, तेल से ही जला है, तो इसलिए ये सब चीज़ें ना आप बहुत सावधानी से करें, बिल्कुल भी लापरवाही ना करें। मिक्स करने के बाद जब इसका आप मुट्ठी बांधेंगे ना तो ये एकदम बंध जाएगा। इसका मतलब है इसमें हमने मोयन बहुत ही अच्छे से डाला है। बस अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालें और जिस तरीके का रोटी के लिए आटा तैयार करते हैं ना हम, बस उसी तरीके का आटा हमने तैयार करना है। देखिए इसमें हमने सूजी का इस्तेमाल किया है ना, तो इसलिए आप इसका आटा सॉफ्ट तैयार करें, क्योंकि सूजी क्या होता है ना, पानी सोख लेता है। तो बस सॉफ्ट आटा तैयार करने के बाद इसे करीब 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 20 मिनट में ये अच्छे से फूल जाएगा। अब एक कटोरी में ना दो चम्मच देसी घी ले लें और इसमें डाल दें एक से दो चम्मच कॉर्नफ्लोर और इसे अच्छे से मिक्स कर लें।
बस ये मिक्सचर हमारा तैयार हो गया, इसे एक साइड रख दें। इस आटे को भी रखे हुए ना 15 से 20 मिनट हो चुका है। देखिए सूजी डालने से क्या है ना, ये आटा जो है थोड़ा सख्त हो गया है, इसलिए इसे थोड़ा देर के लिए और गूंथ लेंगे। इसलिए जब आप आटा तैयार करें ना तो थोड़ा सॉफ्ट तैयार करें, क्योंकि सूजी क्या होता है रखने के बाद वो कड़क हो जाता है। तो आटा जब आप सॉफ्ट तैयार करेंगे ना तो इसको बेलने में आसानी होगी। तो बस जिस तरीके से रोटी बेलते हैं ना, बस उसी तरीके से इसे बेल लेना है, एकदम पतला। जितना पतला आप बेल सकते हैं ना उतना पतला इसे आप बेल लें। सूजी डालने से क्या है कि आप इसे अच्छे से बेल सकते हैं। अगर ये सिर्फ मैदा होता ना तो आप इसे बेलेंगे और फिर से ये श्रिंक हो जाएगा, लेकिन सूजी डालने से ऐसा नहीं होगा। बस पतला सा इसे मैंने बेल लिया है इस तरीके का, जैसा हम रोटी बेल कर तैयार करते हैं ना, बस वैसा ही। अब ये जो हमने मैदे और कॉर्नफ्लोर और घी का मिक्सचर तैयार किया है ना, उसे इसके ऊपर लगा दें और अच्छे से इसे फैला देंगे। फैलाने के बाद इसका हम टाइट रोल बना लेंगे इस तरीके से। देखिए रोल बनाने के बाद ना इसको हम इस तरीके से रोल करेंगे थोड़ा देर, ताकि इसका जो किनारा है ना वो अच्छे से चिपक जाए। किनारा जब पतला हो जाएगा ना तो वो अच्छे से चिपक जाएगा। देखिए अच्छे से चिपक गया है ना। बस अब एक चाकू लें और इसके छोटे-छोटे पीसेस कर लें। बहुत मोटा नहीं करना है, पतले पतले ही पीसेस करें इस तरीके का। देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना। बस अब इसे हल्के हाथों से दबा लेंगे। सारा इसी तरीके से दबा कर तैयार कर लेंगे। अब इसे थोड़ा-थोड़ा बेल लें। इसे भी हमने हल्के हाथों से ही बेलना है। अगर साइड का थोड़ा निकल रहा है ना तो आप इसको अंदर दबा सकते हैं। आप पतला ही बेल लें क्योंकि ये थोड़ी देर बाद ना थोड़ा सा श्रिंक हो जाता है। बस इस तरीके से बेल कर सारा तैयार कर लेंगे। तो चलिए अब इसे फ्राई कर लेते हैं। तो फ्राई करने के लिए जो तेल है ना उसको मीडियम हॉट करें और जितना आपके पैन में आ जाए उतना इसमें डाल दें। एक बार में बहुत ज़्यादा भी ना डालें। अगर आप पहली बार बना रहे हैं ना तो एक बार में बहुत ज़्यादा भी ना डालें। अगर प्रैक्टिस है आपकी अच्छी तो जितना पैन में आ जाए उतना इसमें डाल दें। अब गैस का फ्लेम जो है ना वो धीमा ही रखें और इसे हमने धीमी आंच पर ही फ्राई करना है लगातार। देखिए पैन में जितना आ जाए उतना डाल दें। उसके बाद इसे धीमी आंच पर ना दो मिनट के लिए कम से कम छोड़ देंगे। दो मिनट हो जाए, मतलब डेढ़ से दो मिनट जब हो जाए ना तब इसे हम पलटेंगे। उससे पहले इसे छेड़ना नहीं है बिल्कुल भी।
और फिर इसे थोड़ी थोड़ी देर पर चलाते हुए करीब आठ से नौ मिनट हमने धीमी आंच पर ही इसे फ्राई करना है। बहुत ज़्यादा भी इसका कलर चेंज ना होने दें। धीमी आंच पर करेंगे ना तो इसका जो कलर है ऐसे ही लाइट रहेगा और खाने में ये एकदम खस्ता रहेगा। तेज़ आंच पर फ्राई नहीं करना है, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। धीमी आंच पर फ्राई करने से क्या है, ये एकदम अंदर तक अच्छे से फ्राई हो जाता है और ठंडा होने के बाद ना ये एकदम खस्ता और क्रिस्पी लगता है। तो बस इसी तरीके से जितना ये mathri हमने बेल कर तैयार किया है ना, उसे फ्राई कर लेंगे और ठंडा होने के बाद इसे आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में रख कर महीने तक एंजॉय कर सकते हैं। और वैसे भी दिवाली आ रही है तो आप इसे बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। और रेसिपी अगर अच्छी लगी हो ना बनाने के बाद, खाने के बाद, तो उसके बाद मेरे चैनल पर आइए, कमेंट करके बताइए कि कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.